Saudi Arabia ने उन्नत अमेरिकी और British लड़ाकू विमानों से बनी एक विशाल वायुसेना के निर्माण में दशकों का समय बिताया है। लेकिन बड़ी संख्या में फ्रांसीसी लड़ाकू विमान rafale खरीदने में रियाद की रुचि एक संकेत हो सकती है। Saudi Arabia 100 से 200 Dassault Rafale लड़ाकू विमानों को खरीदने पर विचार कर रहा है। ये रिपोर्ट ऐसे समय पर आई है जिसमें बताया गया था कि रियाद अपने पारंपरिक विमान आपूर्तिकर्ता देशों से भविष्य में लड़ाकू विमानों की खरीद नहीं करेगा। पिछले साल अक्टूबर में प्रिंस सलमान के तेल उत्पादन में कटौती को लेकर गुस्से के कारण अमेरिकी सांसदों ने सभी अमेरिकी हथियारों की Saudi Arabia को बिक्री पर रोक लगाने वाले कानून का प्रस्ताव रखा। गनीमत रही कि यह प्रस्ताव पारित नहीं हो सका। अगर ऐसा हो जाता तो Saudi Arabia की पूरी वायुसेना जमीन पर आ जाती, क्योंकि उसके लड़ाकू विमानों के लिए आवश्यक पुर्जे और दूसरे साजो सामान नहीं मिल पाते। जुलाई में जर्मनी ने घोषणा की कि वो Saudi Arabia को और अधिक यूरोफाइटर टाइफून बेचने की अनुमति नहीं देगा। सऊदी वायुसेना बहत्तर यूरोफाइटर टाइफून विमानों का संचालन करती है। Saudi Arabia के पड़ोसी संयुक्त अरब अमीरात और कतर ने पहले ही पश्चिमी लड़ाकू विमानों की बदौलत बड़ी और ताकतवर वायुसेना का निर्माण कर चुके हैं। इनमें दोनों के पास दर्जनों rafale लड़ाकू विमान भी हैं। Saudi Arabia अपने पड़ोसियों की इसी ताकत से परेशान है। इस कारण Saudi crown prince Mohammed bin Salman फ्रांसीसी लड़ाकू विमान को खरीदने में रुचि जता रहे हैं। मिलिट्री एयरक्राफ्ट विशेषज्ञ सेबस्टियन रॉबलिन ने कहा कि Saudi Arabia के लिए और अधिक टाइफून खरीदना ज़्यादा समझदारी भरा कदम होगा, क्योंकि उसके पास पहले से ही ट्रेनिंग और ऑपरेशनल फैसिलिटी मौजूद है। Saudi crown prince Mohammed bin Salman भी वर्तमान में F-15EX का ऑर्डर देकर वाशिंगटन को किसी भी तरह की छूट देने के इच्छुक नहीं हैं। ऐसा यमन युद्ध से अमेरिका के पीछे हटने के चलते हुआ है। अमेरिका के ही कहने पर Saudi Arabia ने यमन के हूती विद्रोहियों के खिलाफ एक गठबंधन बनाया और उन पर हमले किए। लेकिन अमेरिका में जैसे ही सत्ता परिवर्तन हुआ और Joe Biden कुर्सी पर बैठे, उन्होंने Saudi Arabia से समर्थन वापस ले लिया। इस कारण यमन युद्ध में Saudi Arabia अकेले पड़ गया और उसे भारी नुकसान उठाना पड़ा। बाइडन के इस फैसले से नाराज Saudi Arabia ने तेल उत्पादन में कटौती का ऐलान कर दिया था।